हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संध्या। स्वागत है आप सबका Shail ki Rasoi में। आज हम बना रहे हैं दाल चावल का बहुत ही बेहतरीन नाश्ता। तो एक गिलास चावल लिया है, एक गिलास चना दाल लिया है। रात भर इसे पानी में डाल के छोड़ दिया था और साथ में एक चम्मच धनिया, खड़ा धनिया और एक चम्मच जीरा डाल देंगे जब फूलने के लिए डालेंगे। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, इसमें हम डाल देंगे दाल चावल को, साथ में हरी मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे एक चम्मच, थोड़ा सा हम डाल देंगे baking सोडा ताकि हमारा जो नाश्ता है अच्छा फूला फूला बने। आधी कटोरी पानी डालेंगे और इसे हम एकदम महीन सा पीस लेंगे। तो एकदम अच्छे से इसे हमें पीस लेना है। तो ये पीस लिया, ये देखिए इतना ही गाढ़ा आपको इसे रखना है, इससे ज़्यादा पतला मत करिएगा, पतला करेंगे तो फिर आपका जो नाश्ता है अच्छे से नहीं बनेगा। तो इतना ही गाढ़ा हमें रखना है। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। ये नाश्ता ना बहुत फटाफट से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। गैस ऑन करेंगे, अब एक कढ़ाई चढ़ाएंगे या कोई सा भी बर्तन चढ़ाएंगे। दो गिलास इसमें पानी डाल देंगे, पानी को गर्म हो जाने देंगे और इसके ऊपर ना एक छन्नी वाली जो थाली आती है उसे रख देंगे। अगर आपके पास वो थाली ना हो तो आप ना आटा चालने वाला जो छन्नी होता है चलनी, तो उसे आप रखिएगा जो स्टील वाली होती है, और इसमें हल्का सा तेल लगा देंगे ताकि नाश्ता हमारा चिपके नहीं। अब क्या करेंगे, इसके ऊपर ना हम चम्मच से जो हमारा दाल चावल का बैटर है पीस के जो रखे हैं उसे हम छोटा-छोटा इसमें डालते जाएंगे। इस तरह से डालना है। तो इसमें हमने जो baking सोडा डाला है ना, तो उससे अच्छा ये फूला फूला और जालीदार नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो इतना बड़ा बड़ा ही डालिएगा। तो एक बार में जितना आ जाए आप उतना बना लें या फिर दो बार में बना लें। तो इसमें मैं डाल देती हूँ, अगर एक बार में आ जाएगा तो एक ही बार में कर लेंगे या फिर दो बार में कर लेंगे। तो चलिए पहले पूरा डाल लेते हैं और इसके बाद इसे हम ढक के दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो ये नाश्ता ना एकदम जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। अब इसे कवर कर देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट में ये अच्छे से पक जाता है, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लेता। तो ये हमारा पक के एकदम अच्छे से तैयार हो गया है। आप इसे हाथ से छुएंगे ना तो आपको पता चल जाएगा। अब छन्नी को हम नीचे उतार लेंगे और उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो ये एकदम आराम से निकल जाता है। ये देखिए, बस ऐसे चम्मच से करेंगे ना तो ये आराम से निकल जाएगा। तो चलिए पहले इसे हम अच्छे से निकाल के एक प्लेट में रख लेते हैं। ये पूरा निकल गया अच्छे से। तो दस दस मिनट में ये बन जाएगा। अगर आप दो बार भी बनाएंगे ना तो दस दस मिनट में ये आराम से बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए, ये एकदम अच्छे से पक गया है। तो इसे आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन इसे अगर आप फ्राई करके खाएंगे ना तो ये काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। तो इसे मैं पहले पूरा प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, तो इस तरह से हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। थोड़ा सा बैटर बचा था जिसे मैंने दोबारा बना लिया। तो फिर से गैस ऑन करेंगे और एक फ्राई पैन चढ़ाएंगे और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल।
दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही हमारा गर्म होगा, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। तो जीरा हम ना दाल चावल जब फूलने के लिए डाले थे, उस समय भी डाले थे, तो आधी चम्मच उस समय डाल दीजिएगा और आधी चम्मच इस समय डाल दीजिएगा। जीरा जैसे ही हमारा भून जाएगा, इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च लंबे आकार में काट के, थोड़ा सा धनिया पत्ती बारीक कटी हुई और कड़ी पत्ता। तो तीनों मैंने एक ही प्लेट में रखा है, साथ में ही डाल देंगे। और इस टाइम पे गैस को हम एकदम स्लो रखेंगे ताकि हमारा मिर्च और धनिया पत्ती जो है वो जले नहीं। जैसे ये हल्का सा भून जाएगा ना, तो इसमें हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इससे नाश्ते में बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। और थोड़ा आधी चम्मच डालेंगे इसमें हम चाट मसाला। अगर चाट मसाला ना हो आपके पास ना, तो गरम मसाला आधी चम्मच डाल दीजिएगा। इन सबको थोड़ा सा डाल के हम भून लेंगे और उसके बाद जो हमारा नाश्ता है इसमें हम ऐड कर देंगे। ये हल्का सा ऐसे हिलाई हिलाएंगे ना तो ऐसे तुरंत से ये भून जाएगा गरम गरम से तेल में। अब नाश्ते को डाल देंगे और डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस नाश्ते को ना आप हरी चटनी के साथ खाइए या किसी भी सॉस के साथ खाइए, बहुत ही बेहतरीन लगता है। आप इसे टिफ़िन में भी बना के ले जा सकते हैं। ये बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा और काफ़ी सॉफ्ट बनकर ये तैयार होता है। तो इसे अच्छे से ऐसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले वगैरह है ना इसके ऊपर अच्छे से लग जाए। तो ये ना देखने में काफ़ी सुंदर लगेगा। अच्छे से इसे पहले हम मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ एक प्लेट में निकाल के कि किस तरह से हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। और ये सिर्फ दाल और चावल से बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। तो जब आप ना दाल चावल फूलने के लिए डालें ना, तो उसमें धनिया ज़रूर डालिएगा, खड़ा धनिया एक चम्मच। तो इससे ना खुशबू भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। तो इसे मैंने गैस से उतार लिया, अब प्लेट में निकाल के आपको दिखा रही हूँ। इसके साथ मैंने धनिया पत्ती की हरी चटनी बनाई हुई है और जैसा कि मैंने बताया आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं या फिर आप इसे ना चाय के साथ भी ऐसे खाएंगे ना तो काफ़ी अच्छा लगेगा। तो बहुत easy nasta है, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आई कि नहीं आई। और अगर आज की रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। आपको पास से दिखा रही हूँ और आपके kitchen में जो सामान है ना, बस उसी सामान से ये नाश्ता बनकर तैयार होगा। आपको बाहर से लाने की कोई सामान की ज़रूरत नहीं है और जल्दी से बनने वाला नाश्ता है। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।